धनबाद में अफराधियों ने जार्खन कैडर के IPS और ADG नवीन कुमार सिंग की मा बिमला सिंग के गले से सोने की चैन जपट लिये सराय डेला निलांचल कलोनी इस्तित अपने घर से बिमला सिंग पूजा करने पास कही मंदिर में गई थी घर लोटने के दोरान बाईक पर सवार होकर आए दो अपराधियों ने उनकी चैन जपट ली घटना की जानकारी मिलते ही सराय डेला थानाव के प्रभारी और इंस्पेक्टर बिनय कुमार फोरं घटना अस्थल पर पहुंचे उन्होंने नवीन कुमार सिंग के पिता एपी सिंग और मा बिमला सिंग से घटना की जानकारी ली घटना की जानकारी मिलते ही पुलीस के हात पाउं पुलने लगे धनबाद से लेकर राची तक पुलीस अपसरों के फोन घनगनाने लगे इंस्पेक्टर के अलावा DSP Law & Order अर्विंद कुमार सीना भी सक्री हुए घटना अस्थल के आसपास के छेतर में लगे CCTV कैमरों को पुलीस खंगालने लगी पिछले कुछ दिनों में सहर के अंदर चैन चिंतई की घटना बढ़ गई है अपराधियों की धड़ पकड़ नहीं होने के कारण उनके मनसुबें साथवे अस्वान पर पहुँच चुके हैं अब वारदाद पुलीस के बड़े अधिकारी की मा के साथ हुआ है लिहाजा पुलीस ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है आपको बता दें कि नवीन कुमार सिंग 15 माई 2021 से केंद्रिय परतिन्युक्ति पर हैं जारखन में ADG वायरलेस रहते उन्हें सेंट्रल डेपुटेशन पर NTRO में बतार सीनियर एनालिस्ट बना कर भेजा गया था आपको यह भी बता दें कि साड़े तीन साल पहले नवीन कुमार सिंग के निलांचल कलोनी स्थियत घर में चोरों ने धावा बोला था उच समय वे राची में IGH थे 11 जनवरी 2020 की राद चोरों ने उनके घर को निशाना बनाया था उनके पिता एपी सिंग अपना इलाज कराने अपने पुत्र नवीन के पास गए थे चोर घर से चांदी के कुछ जेवरात भी ले गए थे खाली घर की रखवाली की जिमेदारी जैब 3 के जवान को सौपी गई थी जैब जवान की कोताही के कारण ये घटना घटी थी जांच में पाया गया था कि जवान उस राज ड्यूटी पर नहीं आया था फिलाल जो घटना घटी है उसको लेकर धनबाद पुलीस काफी एक्टिव हो गई है और लगातार इलाकों में चापे मारी चल रही है लेकिन जो जानकारी अभी तक मिली है उसकी अनुसार स्नैचर अब तक नहीं पकड़े गए हैं बायोम जो है मेरिकल प्रिपरेशन का एक मात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented ranker's badge बायोम हीनु एवं नगरा टोली प्राची to follow-up dot in